Everyone, welcome to khushi goodlife channel. Friend, हमें अपने कमरे में indoor plant लगाने चाहिए, जैसे कि मैंने लगाए हुए हैं, ये पानी में लगा हुआ है मेरे पास। और indoor plant बहुत ही अच्छे होते हैं हमारे ऑक्सीजन के लिए, हमारे एयर फ्रेशनर के लिए। और बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जो हमें इंडोर लगाने चाहिए। जैसे सबसे पहले तो मैं नाम बताती हूँ, हमारे पास है मनी प्लांट। और ये मनी प्लांट कई वैरायटी में आता है, एक पुथोज में भी आता है, ग्रीन लीव्स होती है और बड़ी बड़ी पत्तियों वाले भी होते हैं, तो कई तरह के होते हैं। ये बहुत ही air purifier plant है और हमें इसे ज़रूर लगाना चाहिए अपने गार्डन में और अपने इंडोर ज़रूर रखना चाहिए इन प्लांट को। ये प्लांट हमारी हवा को शुद्ध करते हैं, हमारे हमें एक अच्छी ऑक्सीजन प्रदान करते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी है। एयर नहीं लेते हैं तो हमें सांस लेने में दिक्कत हो जाती है। आपको पता है कि आजकल प्रदूषण इतना फैला हुआ है, हम जहाँ भी जाते हैं तो मास्क तो हमारे मुंह पे रहता ही है और मास्क ना लगाए तो हमें फिर सांस लेने में जो बाहर की एयर होती है उनसे सांस लेने में हमें दिक्कत होती है और हमें नुकसान देती है वो एयर। तो बाहर की हवा का वातावरण तो हम शुद्ध नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो भी हम हमारे पास प्लांट है, हमें ऐसे प्लांट चूज़ करने चाहिए जो कि हमें इंडोर, हम उनको इंडोर रख सकें और वो एयर प्योरीफाई हो ज़रूर होने चाहिए। ऐसे प्लांट हमें चूज़ करने चाहिए, हम अपने स्वास्थ्य को ठीक कर पाए। जैसे कि आजकल तो आपको पता होगा इतनी बीमारी फैली हुई है पोल्यूशन की वजह से, उनसे हम बहुत परेशान हैं। सबसे पहले तो अस्थमा, आजकल हर घर में एक अस्थमा का पेशेंट मिलेगा। आ, आप सोचते हैं कि हमें अस्थमा नहीं है, लेकिन अच्छी बात है नहीं है, लेकिन हर घर में मैं मानती हूँ कि हर घर में कि एक पेशेंट ऐसा मिलेगा जो अस्थमा का मरीज है, चाहे वो बच्चा है चाहे बूढ़ा है। आजकल बच्चों को भी ये मत सोचिए कि बूढ़े लोगों को अस्थमा होता है, लेकिन आजकल छोटे-छोटे बच्चे लोगों को भी अस्थमा होता है। वो हमें इतना है कि हम उसको पहचानते नहीं हैं कि हमें अस्थमा है या नहीं है, वो बात अलग है। लेकिन आजकल हर घर में, क्योंकि ऐसा खान पान रहा ही नहीं है, ऐसी हवा रही नहीं है कि जिससे हम सांस ले सकें अच्छे से और हमारी सेहत को कोई नुकसान हो। और कोई खान पान भी ऐसा नहीं है, तो सब खान पान जो है मिलावट का आता है, कुछ भी शुद्ध नहीं है हमारे स्वास्थ्य के लिए। एक शुद्ध खाना पीना तो दूर की बात है, लेकिन एयर भी कोई शुद्ध नहीं है जिससे हम अपने स्वास्थ्य स्वास्थ्य को ठीक रख सकें। तो हमें क्या करना चाहिए, प्लांट ज़रूर लगा लेने चाहिए। और हम आउटडोर तो लगाते ही हैं, लेकिन indoor plant हमें ज़रूर लगाने चाहिए, अपने घर में लगाने चाहिए, अपने रूम में लगाने चाहिए। मैं तो हमेशा अपने घर के अंदर लगा के रखती हूँ, आउटडोर तो मैंने लगाए हुए हैं, लेकिन कुछ indoor plant भी मैं लगा के रखती हूँ, और वो सिर्फ इसीलिए कि ऑक्सीजन मिलती रहती है।
अच्छी ऑक्सीजन मिलती है और इनके आसपास हम रहते हैं तो हमारे घर का वातावरण भी अच्छा रहता है। और रही अस्थमा की बात है, अस्थमा, मैं अस्थमा से रिलेटेड हूँ, अस्थमा के एक ही पेशेंट हूँ, इसलिए मैं, मुझे ये सब जानकारी है इतनी, क्योंकि देखो बुरा मत मानना इस चीज़ का कि मैं ये बोल रही हूँ कि हर घर में एक पेशेंट ज़रूर मिलेगा, क्योंकि मैं जब मैं हॉस्पिटल में जाती हूँ तो इतने छोटे छोटे बच्चों को मैं देखती हूँ मैं दंग रह जाती हूँ कि इतने छोटे बच्चों को अस्थमा हो सकता है। लेकिन हाँ, जब डॉक्टर ये बोलते हैं कि आजकल छोटे छोटे बच्चों को, डॉक्टर बोलने की बात नहीं कह रही हूँ मैं, मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है कि छोटे छोटे बच्चे, बूढ़े तो बूढ़े, हम एजड लोगों को भी और छोटे से छोटे बच्चों को भी अस्थमा है। बस ये फ़र्क इतना होता है कि हमें पता नहीं होता कि हमें अस्थमा है या नहीं है, हमें जानकारी नहीं होती है, लेकिन होता हर घर में एक ना एक पेशेंट ज़रूर मिलेगा। और आप गौर करेंगे तो पेशेंट अस्थमा कैसे होता है, अगर आपको पता करना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको जानकारी दूंगी उस चीज़ के बारे में कि क्या क्या इसके लक्षण होते हैं और क्या नहीं होते हैं, क्योंकि मुझे तो बहुत दिक्कत होती है। बस मेरा भी ट्रीटमेंट चल रहा है और मैं, मुझे पंद्रह सालों से अस्थमा है। मेरी फ़र्स्ट डिलीवरी थी और बेटा मेरे कंसीव था, इसलिए मुझे तब से मुझे अस्थमा है और मुझे पता नहीं था और धीरे धीरे बढ़ती चली गई है और अब बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और अभी मेरा ट्रीटमेंट चल रहा है। पाँच साल से, पाँच या सात साल से मैं हॉस्पिटल में लगातार जाती आती रहती हूँ और मुझे अस्थमा है, इसलिए मुझे जानकारी है। तो प्लीज़ आप indoor plant आप अपने घर में ज़रूर लगाइए, जो कि हमारे हवा को वातावरण का शुद्ध रखते हैं और हमें अच्छी ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। ज़्यादा नहीं, आप थोड़े ज़रूर लगाइए प्लीज़। मैं आपको ये बोलना चाहती हूँ कि अपने घर में आप प्लांट ज़रूर लगाइए, ऐसे प्लांट लगाइए जो कि हमारी हवा को शुद्ध रखे। जैसे सबसे पहले मनी प्लांट है, आप ये ले लीजिए, सिंगोनियम ले लीजिए, आप रियो प्लांट भी आप लगा सकते हैं, इसको आप आउटडोर भी रख सकती है कभी-कभी और इंडोर भी रख सकती हैं। और विंडिंग जू है और बहुत सारे ऐसे प्लांट है, अरेका पाम है, बैम्बो पाम है, मनी प्लांट पुथोज है, कई ऐसे प्लांट है जो मेरे पास नहीं है लेकिन मुझे पता है। और हो सकता है कि हम ज़्यादा प्लांट ना लगा सके, लेकिन कम ज़रूर लगाइए, लेकिन लगाइए ज़रूर उन प्लांट को। आप लगाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आपके घर का वातावरण भी और आपको अच्छा भी फील होगा। आप लगा के देखिए प्लीज़, एक बार मेरे कहने से लगा के देखिए, ज़्यादा नहीं आप थोड़े लगाइए, हवा को शुद्ध करिए। बाहर तो इतनी, बस आपको पता ही है, मैं ज़्यादा क्या बोलूँ, मुझसे ज़्यादा भी नहीं बोला जाता है।
क्योंकि मुझे ना सांस चढ़ जाती है बोलते बोलते और यही अस्थमा के लक्षण हैं और भी बहुत सारे ऐसे लक्षण हैं जो हमें नहीं पता होता है और हम उस बीमारी को बढ़ाते रहते हैं क्योंकि हमें पता नहीं होता है कि हमें ये बीमारी है और हमारी बीमारी बढ़ती रहती है, जैसे कि मेरी बढ़ चुकी है, मुझे भी नहीं पता था और मुझे सांस चढ़ते रहते थे। और भी बहुत कुछ ऐसे लक्षण हैं इसमें तो मैं अगली वीडियो में बताऊंगी। अगर आपको जानना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूँगी मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।